नमस्कार, आप सभी का स्वागत है सुनो कहानी यूट्यूब चैनल में। आज की कहानी शुरू करने से पहले मेरा आप सभी से अनुरोध है, प्लीज़ आप कहानी को अंत तक ज़रूर सुना करें और अगर कहानी आपको अच्छी लगे तो लाइक भी ज़रूर किया करें। तो चलिए सुनते हैं आज की कहानी, जिसका नाम है बेचारी अनुभूति। विनीता ने नए बंगले में जैसे ही कदम रखा, वह तुरंत उसे व्यवस्थित करने में जुट गई। उसकी पुत्री सोना भी इस काम में उसका हाथ बटाने लगी। तभी दरवाजे पर लगी घंटी बज उठी। सोना ने आकर दरवाज़ा खोला। सामने एक संभ्रांत महिला खड़ी थी। वह सोना को देख मुस्कुराकर बोली, मैं आपके पड़ोस में रहती हूँ। सोचा आज ही आप लोग आए हैं, खाने पीने की व्यवस्था ठीक से नहीं हो पाई होगी। थकान के कारण चाय पीने के लिए भी अवश्य मन कर रहा होगा। अतः पड़ोसन होने के नाते आपके लिए कुछ खाने पीने का सामान ला रही हूँ। ओह, धन्यवाद, पर हम खाने पीने का कुछ सामान साथ लेते आए हैं। चाय बनाने में हमें कोई दिक्कत नहीं होगी। तभी पास की कोठी से एक नौकरानी हाथ में ट्रे लिए आती दिखाई दी। उसे देखकर पड़ोसन बोली, लीजिए चाय तो आ गई, रात का भोजन हमारे साथ कीजिए हमारे घर पर। नहीं नहीं, आप उसका कष्ट मत कीजिए, अंदर आइए न, बैठिए, माँ अभी आ रही हैं। थोड़ी ही देर में विनीता भी आ पहुंची। उसने आते ही विनम्र स्वर में कहा, हमारे अहोभाग्य जो हमें आप जैसे स्वभाव की मिलनसार पड़ोसन मिली है। पड़ोसन के जाने के बाद विनीता अपनी बेटी से बोली, सोनू, जया जी कह रही थी कि उनकी दोनों लड़कियां तेरे ही स्कूल में पढ़ती हैं। एक तो तेरी ही कक्षा में है और दूसरी दो दर्जा आगे। सोना बोली, ओ, तभी मुझे उनकी शक्ल कुछ जानी पहचानी सी लग रही थी। उनकी छोटी लड़की अनुभूति मेरी ही कक्षा में पढ़ती है और उसकी बड़ी बहन दो दर्जा ऊपर। दूसरे दिन संध्या के समय सोना अपने लान में टहल रही थी। तभी दीदी दीदी का स्वर सुनकर उसने चौंक कर झाड़ियों के बाड़े की ओर देखा। बाड़े की दूसरी ओर से अदिति पुकार रही थी। सोना के उस ओर देखने पर वह तुरंत दौड़कर उसके पास आ गई। अनुभूति उधर से ही आंख बचाकर झांकती रही। सोना ने समझा चूंकि वह उसे पढ़ाती है इसलिए अनुभूति उसके सामने आने में झेप रही है। वह आवाज़ देती हुई बोली, अनुभूति तुम भी आओ न, उधर क्या कर रही हो?
अनुभूति पर इसकी उल्टी प्रतिक्रिया हुई, वह भाग गई। अदिति बोली, दीदी, अनु को शर्म बहुत आती है, वह किसी के सामने नहीं आती। अच्छा, कोई बात नहीं, धीरे धीरे उसकी हिचक निकल जाएगी। इसी समय अदिति की माँ जया भी उधर ही निकल आई। कुछ देर परस्पर इधर उधर की बातें होती रही। अदिति फिर अपने खेल में मगन हो गई। सोना बोली, अदिति जब मेरी कक्षा में थी तो प्रत्येक विषय में इसके सबसे अधिक नंबर आते थे, क्या अब भी वैसे ही आते हैं? जया का मुंह गर्व से दमक उठा, बोली, हाँ, इसने जब से पढ़ना शुरू किया है तभी से इसे किसी विषय में कभी कम अंक नहीं मिले। इतना ही नहीं, यह भरतनाट्यम भी बहुत अच्छा जानती है। फिर कुछ बुझी सी हंसी के साथ बोली, प्रकृति ने मेरी दोनों बच्चियों के साथ बहुत भेदभाव बरता है। अदिति को तो रूप के साथ साथ गुण भी दे दिए, मगर बेचारी अनुभूति को कुछ भी नहीं दिया। ऐसी तो कोई बात नहीं है जया जी, अनुभूति भी पढ़ाई में अच्छी है। प्रथम नहीं आती तो इसका यह अर्थ नहीं कि उसमें बुद्धि कम है। उसमें बुद्धि तो कम नहीं है, पर अदिति के समान तीव्र बुद्धि भी नहीं है। ऐसा ही रूप रंग के बारे में है। मैं माँ हूँ, किंतु अन्य सब तो अदिति की ओर ही आकर्षित होते हैं, उसी से प्रभावित होते हैं। बेचारी अनुभूति। माँ का बार बार बेचारी शब्द का प्रयोग करना सोना को कुछ खटक सा गया। वह सोचने लगी, क्या अनुभूति की उपस्थिति में भी इस शब्द का इसी प्रकार प्रयोग किया जाता है? क्या उसका संकोची स्वभाव उसकी हीन भावना का ही द्योतक है? उधर जया कह रही थी, दोनों बहनों को नृत्य सिखाने के लिए गुरुजी का प्रबंध किया गया। अदिति शीघ्र ही इतना अच्छा सीख गई कि वह उसे स्टेज पर लाना चाहते हैं। लेकिन अनुभूति ने कुछ दिन सीखा, फिर गुरुजी के पास जाना ही छोड़ दिया। सोना का मन तरह तरह से तर्क करने लगा। हो सकता है गुरुजी ने अनु पर कम ध्यान दिया हो और उसने अपने को उपेक्षित समझा हो। फिर यह भी स्वाभाविक है कि अध्यापक की दृष्टि में जो शिष्या मेधावी होगी उस पर उसका ध्यान स्वतः ही केंद्रित होगा। फिर दूसरे को मैं कैसे दोष दूं? जया ने सफाई देते हुए कहा, यह तो माँ का ही हृदय होता है जो कमजोर बच्चे की ओर झुकता है। मैं माँ हूँ, इसलिए दोनों में भेद नहीं करती। जैसे और जिस रंग के कपड़े अदिति के लिए बनवाती हूँ वैसे ही अनुभूति के लिए भी। अदिति उनमें फूल की तरह खिल उठती है। लेकिन अनुभूति बेचारी। सोना को लगा कि वह बेचारी सुनते सुनते चीखने पड़े। फिर भी वह मन के भावों पर नियंत्रण रखकर बोली, जब दोनों बहनों के शारीरिक अंग अलग अलग हैं तो दोनों के वस्त्रों के रंग भी भिन्न हों, क्या यह उचित नहीं है?
हाँ, उचित तो है, किंतु यदि मैं अलग अलग रंगों के कपड़े बनवाऊंगी तो अनुभूति सोचेगी कि मैं अदिति के वस्त्र सुंदर बनवाती हूँ, इसलिए वह अधिक आकर्षक दिखती है, इसलिए तो उसके दिल को और भी ठेस लगेगी। अब सोना जया को कैसे समझाती कि अनुभूति के भावुक हृदय को बेचारी शब्द जितनी ठेस पहुंचाता होगा, वह बहन से भिन्न रंग के वस्त्र नहीं पहुंचा सकते। एक दिन सोना अपनी सहेली के घर से वापस आ रही थी। रास्ता कुछ कम चलना पड़े, इसलिए वह जया के घर के पिछवाड़े से अपने घर की ओर आने लगी। उसने देखा एक पेड़ के नीचे अनुभूति बैठी कुछ कर रही है। जिज्ञासावश उसके कदम उसकी ओर बढ़ गए। अनुभूति अपने कार्य में तल्लीन थी। सोना उस बालिका के हाथ की कला और मस्तिष्क की कल्पना देखकर स्तब्ध रह गई। उसने मिट्टी और पत्थर का एक छोटा सा घर बना रखा था। घर में कमरे, बाथरूम और रसोई सब कुछ था। घर का सारा फर्नीचर गत्ते का बना हुआ था। इस समय वह मिट्टी की छोटी छोटी प्रतिमाओं को रंग रूप देकर घर में उचित स्थानों पर सजा रही थी। इतने में अनुभूति की माँ की आवाज़ सुनाई पड़ी। माँ के तीव्र स्वर ने अनुभूति का ध्यान भंग कर दिया और वह तुरंत अपने स्थान से खड़ी हो गई। तभी उसकी दृष्टि सोना पर पड़ी। वह ऐसे घबरा गई मानो वह चोरी करते पकड़ी गई है। सोना ने मुस्कुराकर उसकी पीठ थपथपाई। इससे उसका कुछ साहस बढ़ा, पर विनीत स्वर में बोली, दीदी, माँ को न बताइएगा। सोना ने उसका हाथ अपने हाथ में लेकर हल्के से दबाकर जताया कि वह उस पर विश्वास कर सकती है। अनुभूति ने आंखों में कृतज्ञता भर उसकी ओर देखा और माँ के पास भाग गई। अपने घर की ओर बढ़ते हुए सोना के कानों में जया का स्वर सुनाई पड़ा। कह रही थी, अनु, तुमने स्कूल का काम अभी तक नहीं किया। अदिति ने तो कब का समाप्त कर लिया। इतना ही नहीं, उसने तो वह भी देख लिया जो कल क्लास में पढ़ाया जाएगा। तभी तो वह हमेशा प्रथम आती है। अनुभूति ने मंद स्वर में जवाब दिया, अभी करती हूँ माँ, आज थोड़ा ही काम मिला है, शीघ्र ही समाप्त हो जाएगा। और यह क्या, तेरे हाथ पैर सब मिट्टी में भरे हैं, फ्रॉक भी खराब कर ली। तुझे कब अकल आएगी अनु, इतने बड़े बच्चे कहीं मिट्टी से खेलते हैं? तेरे और अदिति के कपड़े एक साथ बनते हैं, उसके कपड़े छोटे हो जाते हैं पर खराब नहीं होते, और तेरे पास कोई कपड़ा ढंग का नहीं रह पाता, जहाँ भी जाती है ऊटपटांग बनकर, तभी तो किसी को तुझ पर लाड नहीं आता। सोना को लगा कि वह और नहीं सुन पाएगी। उसने पैरों की गति बढ़ा ली। अगले दिन सोना ने अनुभूति को अपने पास बुलाकर पूछा, अनु, तुमने कल गुड़ियों का जो घर बनाया था वह तुम माँ को क्यों नहीं दिखाना चाहती थी? अनुभूति चुप रही। अपराधियों की तरह उसका सिर झुक गया। सोना ने अपने स्वर में और अधिक कोमलता लाकर जब अपने प्रश्न को दोहराया तो अनुभूति बोली, माँ नाराज होती हैं इसलिए वह मिट्टी से खेलने के लिए मना करती हैं, कपड़े खराब हो जाते हैं ना, इसलिए।
हो सकता है माँ को यह मालूम ही नहीं हो कि तुम इतनी सुंदर वस्तुएं बनाती हो। यदि वह तुम्हारे हाथ की बनी हुई वे छोटी छोटी मूर्तियां देखें तो वह भी प्रसन्न हो जाएंगी और तुम्हें भी अपना शौक पूरा करने की छूट मिल जाएगी। अपनी अध्यापिका से अपने काम की प्रशंसा सुनकर अनुभूति की आंखें चमक उठी, पर दूसरे ही क्षण उसकी आंखें फिर पृथ्वी पर जा लगी। उसके मुंह पर जो भाव घेराए उन्हें पढ़कर सोना समझ गई कि उसे विश्वास नहीं है कि उसकी हस्तकला देखकर उसकी माँ प्रसन्न हो सकती है। यह तो सोना ही समझती थी कि अनुभूति का भावुक हृदय अपना अपमान सह सकता है, पर अपनी कला का नहीं। यही कारण था जो उस भोली बालिका के अंदर छिप छिप कर काम करने की भावना उभर आई थी। सोना ने फिर पूछा, कभी माँ ने स्वयं नहीं देखा? माँ उस ओर नहीं जाती। फिर खुले में रहने के कारण चीज़ें अधिक टिक कहाँ पाती हैं। कभी माली पानी डाल देता है तो कभी लान साफ करते हुए उन्हें तोड़ फोड़ कर फेंक देता है। कहते कहते अनुभूति के मुंह पर वेदना घेर आई। सोना का हृदय द्रवित हो उठा। वह सोचने लगी, क्या न गुजरती होगी इस नन्हे दिल पर जब वह अपनी मेहनत और प्यार से गढ़ी वस्तुओं को ध्वंसावस्था में देखती होगी। वह उसका हौसला बढ़ाते हुए बोली, अनु, तुम चाहो तो हमारे घर के गैराज में खिलौने बना सकती हो, वहाँ वे खराब नहीं होंगे। सुनकर अनुभूति की आंखों में चमक आ गई। वह खुश होकर बोली, सच दीदी? हाँ, पर एक शर्त है, तुम स्कूल का काम पहले समाप्त करोगी, रात को भी कुछ पढ़ोगी, नहीं तो स्कूल में तुम्हें कठोर सजा दूंगी। अगले दिन सोना ने गैराज के एक कोने को साफ कराकर अनुभूति के काम करने का प्रबंध करा दिया। उसने अपनी एक पुरानी साड़ी फाड़कर उसके लिए एप्रन भी बना दिया। उसे उसने अनुभूति की फ्रॉक पर बांध दिया, जिससे उसकी फ्रॉक खराब न हो। फिर हंसकर बोली, लो अनु, यह तुम्हारा स्टूडियो है। इस छोटे से कोने को स्टूडियो का नाम दिए जाने पर अनुभूति गर्व और हर्ष से खिलखिला पड़ी। सोना किताब के पन्नों में उलझी हुई थी। पास ही माँ उसके भाई की कमीज के बटन ठीक कर रही थी। तभी जया ने कमरे में प्रवेश किया। दोनों के नेत्र उसकी ओर उठ गए। जया का मूड खराब प्रतीत होता था। वह आते ही बोली, सोना, मैं जानती हूँ तुम अनु का भला चाहती हो, पर मैं उसकी माँ हूँ, उसको अच्छी तरह समझती हूँ, उसकी सीमाओं को जानती हूँ। उसने भी अपने आप से समझौता कर लिया है। अब तुम उसके दिमाग में गलत धारणाएं भरकर उसको फिर निराशा का रास्ता दिखा रही हो, आखिर क्यों? सोना की माँ घबराकर बोली, क्यों बहन, क्या हुआ? सोना, मैं तुझे कितनी बार समझा चुकी हूँ, तू दूसरों के बीच में दखल न दिया कर।
क्यों माँ, मैंने क्या किया है? अनुभूति अपना काम पूरा कर स्कूल ले जाती है। परीक्षा में उसके पहले से भी अच्छे नंबर आते हैं। ड्राइंग की अध्यापिका तो उससे बहुत ही प्रभावित है। कहती हैं कला और कल्पना का जितना सुंदर समन्वय अनुभूति में है, वैसा उन्होंने कम बच्चों में देखा है। जया अपनी बेटी की इस प्रशंसा के प्रभाव से अछूती ही रही। शायद उसे सोना की बात पर विश्वास नहीं हुआ था। उसी स्वर में बोली, देखो सोना, जब तक वह तुम्हारी कक्षा में है ठीक है, पर मुझे तो आगे का भी सोचना है। वह हर समय मिट्टी से खेलती रहेगी तो पढ़ेगी कब? कल सात बजे तक वह यहीं थी, आज भी अभी तक घर नहीं पहुंची है। जया जी, अनुभूति पढ़ाई पूरी करने के पश्चात ही इधर आती है। प्रत्येक बच्चा पढ़ाई के अतिरिक्त कुछ और करना चाहता है जिससे उसका मन बहले। जैसे अदिति को नृत्य का शौक है, उसी तरह आप समझ लीजिए अनु का शौक मिट्टी की प्रतिमाएं गढ़ना है। सोना की माँ, शायद तुम मुझे तसल्ली देना चाहती हो, इसके लिए धन्यवाद। पर तुम्हें बताओ, भ्रांति में रहकर मैं कितने दिन खुश रह सकूंगी? बच्चों के शौक को ठीक दिशा देना माता पिता का काम है। नृत्य एक ललित कला है, व्यायाम भी है, अपने मन को भी संतुष्टि देता है, देखने वालों को भी आनंद मिलता है। कल ही अदिति का नृत्य हमारे क्लब के समारोह में हुआ था। सभी उस पर मुग्ध हो गए। मैंने कितने गर्व का अनुभव किया, जया ने कहा। सोना की माँ ने जया को शांत करते हुए कहा, बहन, बच्चों के शौक के भी दौर होते हैं। कुछ दिनों में स्वयं उसका इस खेल से मन भर जाएगा। तुम क्यों चिंता करती हो? पर सोना उसे बढ़ावा देती है। घर पर रहे तो बड़ी बहन को देखें, शायद कुछ प्रेरणा मिले, किंतु वह तो घर में टिकती ही नहीं। जब आप हर समय उसे बड़ी बहन की तुलना में नीचा दिखाएंगी, तब उसका घर में मन कैसे लगेगा? दिन प्रतिदिन उसमें हीन भावना बढ़ती जाती है। परिणामतः वह किसी से बात करना तो दूर, सामने आने से भी कतराती है। सोना का स्वर अनचाहे ही तीव्र हो उठा था। कैसी बातें करती हो सोना? क्या मैं उसकी माँ नहीं हूँ जो उसे नीचा दिखाऊंगी? मैं तो चाहती हूँ कि वह भी अदिति जैसी ही बने, पर उस बेचारी के साथ प्रकृति ने जो अन्याय किया है उसका निराकरण मैं कैसे करूं? प्रत्येक मनुष्य में अलग अलग गुण होते हैं, आप उन्हें पहचानिए और उन्हें ही प्रोत्साहन दीजिए। एक के गुण दूसरी पर थोपने के प्रयत्न में आपको मिलती है कुंठा और असफलता। आशाएं पूरी न होने के कारण उसके मन में अपराध भावना भी भर आती है। अब कुछ दिनों में ही हमारे स्कूल का वार्षिक उत्सव होने वाला है। वहीं हस्तकला प्रदर्शनी में आप अनुभूति के हाथ का काम देखेंगी, तब आपको मेरी बातों पर विश्वास आएगा। स्कूल की वार्षिक उत्सव का भी दिन आ पहुंचा। जैसी सोना को आशा थी, सभी आगंतुकों ने अनुभूति की कला की भूरी भूरी सराहना की। उस अवसर पर सोना ने अनुभूति के लिए उसके रंग रूप पर सजती हुई फ्रॉक भी स्वयं ही बनाई थी।
उपयुक्त कपड़े पहनने और अपने प्रयास में सफलता पाने के कारण अनुभूति का मुख एक अद्भुत आभा से चमक उठा था। वह सबकी चर्चा का विषय बनी हुई थी। उस समय सोना के हर्ष की सीमा न रही, जब एक प्रसिद्ध मूर्तिकार ने न केवल अनुभूति से मिलना चाहा, अपितु मिलने के पश्चात उसे हर प्रकार की सहायता देने का भी वचन दिया। घर पहुंचकर सोना कपड़े बदल रही थी कि अनुभूति की माँ आ गई। भरे गले से बोली, सोना, आज तुमने मेरी आंखें खोल दी। सचमुच मैं अपनी बिटिया को नहीं पहचान पाई थी। अदिति तो अनु के सामने कुछ भी नहीं है। नृत्य तो आजकल सभी लड़कियां कर लेती हैं, पर इतनी छोटी आयु में मूर्तिकार कितनी लड़कियां बन पाती हैं। वह आगे कुछ बोलती कि सोना ने हंसकर कहा, बस बस जया जी, अब उल्टा मत चलिए। आपकी दोनों पुत्रियां अलग अलग प्रतिभाओं की स्वामिनी हैं, यही याद रखिए। जया के होंठ भी खिलखिला उठे, नेत्रों से प्रेमाश्रु बह चले। वे प्रेमाश्रु सामने खड़ी उस युवती के प्रति कृतज्ञता के प्रतीक थे या अपनी छोटी पुत्री को समझ पाने की प्रसन्नता के प्रतीक, वे स्वयं भी न जान पाई।